हेलो इस्टुडेंट वेलकम टो माई यूट्यूब चनल एकेम्टी कोर्स आज में क्लास नायंत का चेप्टर 4 लिनियर एक्वेशन इंटू विरियेबल का एक्सरसाइज 4.2 का क्वेशन नमर्ट 2 बताने जा रहा हूं इसका टोटल 4 solution फाइंड करना है आएए फाइंड करते हैं तो solution फाइंड करने के लिए सबसे पहले इसको settlement करना पड़ता है चलिए तो इसको settlement करते हैं यह जो दिया हुए एक्वेशन तो आप देखिए आप किसी एक चीज़ लेजिए या तो y ले लेजिए तो या तो x ले लेजिए तो मैं y ले रहा हूं तो y एक्वाल क्या जाएगा 7-2x आ जाएगा या गया ऐसे आपको करना है सबसे पहले कोई एक ऐसा equation बनाएए थाकि आपको दिक्कत नहों value put करने में चलिए अब हमको बारेकी तरीके से x का value इसमें लिखना है उसके बाद y का value find करना है solution मतलब x का value और y का value find करना है कितने 4 solution हमको find करना है आईए तो हमां लेते हैं x का value एक बार में 0 x is equal to 0 तो x is equal to 0 है तो y equal क्या ज 0 हो जाएगा तो answer क्या हो जाएगा हमारा 7 हो जाएगा ठीक हो इसे ही मानिजे x के value अगर हमारा 1 होता है तो y equal क्या था 7 minus 2 into 1 equal तो 2 1 जा 2 यानि 7 में 2 minus करेंगे तो 5 हो जाएगा बास ठीक अब मानिजे x के value हम 2 ले रहे हैं तो y is equal to 7 minus 2 into 2 equal तो देखे 2 2 जा 4 7 में 4 अगर minus करेंगे तो कितना आएगा 3 जाएगा चलिए अमारे यह x के value हम क्या ले रहे हैं 3 ले रहे हैं तो y is equal to y equal हो जाएगा हमारा 7 minus 2 into 3 तो देखे 2 2 जाए 6 तो 7 में 6 को minus करेंगे तो कितना जाएगा 1 आ जाएगा ठीक वैसे भी इसको भी करना है सबसे पहले इसको arrange करना होता है और आप arrange कर लेते हैं तो आप perfect question आप ले जाएंगे करके चलिए देखें इसको करते हैं तो arrange में आ जाएगा y के value लेते हैं तो y is equal to 9 minus pi x ठीक अब 9 देखें मैंने pi x को इधर भेजा है तो यहाँ plus sign आए तो यहाँ minus sign के साथ आगे हैं बस ऐसे ही करना है और एक बार मैं रेता हूं 0 ठीक तो x is equal to 0 हुआ तो y equal क्या हो जाएगा तो 9 minus pi into 0 तो pi into 0 पूरा 0 हो जाएगा तो 9 में से 0 minus करेंगे तो 9 ने रहेगा बस ठीक आए यह next देखते हैं अब x का में लोग क्या ने रहे हैं तो y equal क्या जाएगा 9 minus pi into 1 तो pi into 1 pi हो जाएगा यानि जो answer हो जाएगा जाएगा 9 minus pi ठीक अब x is equal to 2 ले रहे हैं 2 ले रहे हैं तो y क्या जाएगा 9 minus pi into 2 मैं x के जाएगा पर पूट कर दे जा रहा हूं जो यहाँ x का मेल्यू ले रहा हूं उसको यहाँ x के जगए पर पूट कर रहा हूं ठीक तो जाएगा 9 minus 2 into pi 2pi ठीक चलिए next लेते हैं 3 लेते हैं तो y is equal to 9 minus pi into 3 जाएगा 9 minus 3pi बस ऐसे तो करना है आए एक और question है उसको भी देख लेते हैं question नमा 3 है इसको भी arrange करते हैं तो arrange में करते हैं y लेते हैं तो y is equal to क्या जाएगा x upon 4 हो जाएगा x upon 4 कैसे होगा देखिए यहाँ 4 क्या है multiply में है तो यहाँ जाएगा तो क्या जाएगा upon में चल जाएगा है इसलिए x upon 4 है यह x है x upon 4 ठीक आए value put करते हैं तो x is equal to manage हम 0 ले रहे हैं तो y के value क्या जाएगा 0 upon 4 यहाँ पूरा 0 हो जाएगा तो x अगर 0 लेंगे तो y भी हमारा 0 आएगा ठीक आए अब x हम 1 ले रहे हैं तो y is equal to क्या जाएगा 1 by 4 हो जाएगा सिंप्लिस बात है अगर हम 2 ले रहे हैं तो 2 by 4 हो जाएगा अगर हम 3 ले रहे हैं तो y is equal to 3 by 4 हो जाएगा